नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। मैं कार्तिक भारद्वाज। दोस्तों आज हम एक क्वेश्चन देखने जा रहे हैं जो GATE 2017 Set 1 में आया था, है ना। ये जो क्वेश्चन है इसको जो है अगर अलग-अलग लोग होंगे, प्रैक्टिकल सिनेरियो में हम इसको देखेंगे तो अलग-अलग लोग इसे किस तरह अलग-अलग तरीके से लेंगे, तो प्रैक्टिकल सिनेरियो है ना। तो सपोज करो, कंसीडर आप हो वाई, मैंने मान लिया आप पर्सन वाई हो, एक आपका दोस्त एक्स है जो आपसे ज़्यादा इंटेलिजेंट है, एक जेड है जो आपसे कम इंटेलिजेंट है। यूजुअली हर स्टूडेंट इसी सिचुएशन में होता है, कुछ उससे ऊपर होते हैं कुछ नीचे होते हैं, है ना। तो आज हम देखेंगे कि आ, तीन बंदे हैं, तीनों के तीनों अलग-अलग सिनेरियो में इस क्वेश्चन को किस तरह देखते हैं, ठीक है ना। और वो जो तरीका होगा अब मैं आपको बताऊंगा गलती कहाँ होती है या सही तरीका कौन सा है, ठीक है ना, कि इन तीनों पर्सन्स में से कौन सही था, ठीक है ना। तो सबसे पहले मैं इनको डाल देता हूँ, चलो मैं सबसे पहले कर लेता हूँ एक्स, जो बहुत ही इंटेलिजेंट पर्सन है। भैया एक्स वाले भैया ने भैया ने देखा यहाँ पे जो आपसे इंटेलिजेंट है, उसने उसको क्वेश्चन को देखा, ये क्वेश्चन को पढ़ना शुरू किया कि देखो भैया which of the following give the gives the simplified sum of product expression for the Boolean function this one, है ना। And M naught, M two, M three, M five min terms हैं कॉरस्पॉन्डिंग ए बी सी के, जहाँ पर यानी ए बी सी सीक्वेंस में ये एम एस बी है, मैक्सिमम सिग्निफिकेंट बिट है, बिट है, ये एल एस बी है, लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट है। इनको देखने के बाद भाई ने सोचा, जो सबसे पहला एक्स वाला है, कि क्यों ना मैं इतना लेंदी प्रोसेस कर शुरू करूं, या तो इन टर्म्स को मैं जो के मैप से सॉल्व कर सकता हूं, या फिर मैं इसको बूलियन फंक्शन से सॉल्व कर सकता हूं, या मैं सबसे बेस्ट तरीका एलिमिनेशन राउंड करके देख सकता हूं। तो अब जो ज़्यादा इंटेलिजेंट बंदा होता है वो एलिमिनेशन खेलना शुरू कर देता है। एलिमिनेशन का मतलब वो क्या कोशिश करता है, इस फंक्शन को मैं देख लूँ, अगर ये चीज़ मिल रही है तो ठीक है, अदरवाइज नहीं है। सपोज करो आप चूंकि मुझसे पढ़ रहे हो तो आपकी नज़र में यह है कार्तिक शायद हो सकता है इंटेलिजेंट हो, तो कार्तिक जो है पेपर देने के लिए बैठा। कार्तिक ओवर कॉन्फिडेंट है। कार्तिक को क्या लग रहा है यहाँ पर कि इसको जो है ये यहाँ पे देख सकता है और इससे आसानी से एलिमिनेशन करके निकाल सकता है। तो कार्तिक ने देखा ये क्या है, अगर मैं इस इस फंक्शन के अंदर देखो दो तो दो में तो पूरी टर्म सही, अगर मैं इसको भी किसी तरह कैनोनिकल फॉर्म में ले आऊँ यानी पूरा कर दूँ तो ये मेरे को फंक्शन मिल जाएगा जो इस फंक्शन के बराबर बैठ रहा होगा। मैंने क्या करा, ए बार बी प्लस, चलिए मैं यहाँ पर लिख के ही दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो मेरा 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 जो तरीका, मतलब जो एक्स ज़्यादा इंटेलिजेंट पर्सन है उसका जो तरीका है क्या है, A bar B plus A bar B bar C bar plus A B bar C, ठीक है ना। अब मैं क्या करूँगा, एक वेरिएबल इसमें गायब है, मैं इसे कैनोनिकल बनाने की कोशिश करूँगा, A bar B C plus C bar, ठीक है, A bar B C bar plus A B bar C, ठीक है। अब इसको मैंने खोला A bar B C plus A bar B C bar plus A bar B bar C bar plus A B bar C, है ना। ये क्या निकल के आया दोस्त आपका, this is zero one one, this is M three, this is zero one zero, this is M two, this is M zero, सारे जीरो हैं, या one zero one, this is M five, M five. मैंने देखा okay this is M zero, M two, M three, M five, सारे के सारे तो मेरे निकल आए, परफेक्ट, मैं एकदम परफेक्ट हूँ। मैंने आंख मीच के इसको पहले वाले को मैंने बोल दिया ऑप्शन वन, ऑप्शन ए, क्योंकि भाई मैंने एलिमिनेशन राउंड खोला, पहले मैंने इसको पकड़ा, इसी को एक्सपेंड कर दिया, क्योंकि अगर इसको मैं पूरा खोल देता हूँ, क्योंकि बाकी सब में तो देखो दो दो गायब हैं, तो इनमें थोड़ा टाइम लगेगा, तो मैंने सोचा क्यों ना इसके साथ सी प्लस इसको कैनोनिकल फॉर्म में कर लूँ, अगर यही चीज़ निकल के आ रही है, है ना फंक्शन, तो ये सही होगा। मैंने ये कर दिया और मैंने ऑप्शन ए पे टिक कर दिया। अब आते हैं बारी आपकी, है ना, आप दूसरे इंटेलिजेंट लेवल के बंदे हैं, आपने क्या सोचा कि अरे सर मतलब एक स्टैंडर्ड तरीका है कि के मैप से सॉल्व कर लो कभी मिनिमाइजेशन के लिए आए। आपने क्या किया, इसको तुरंत से के मैप बनाया, आपने एक के मैप जल्दी से रफ में क्रिएट किया, है ना, लगभग लगभग टाइम सब में सेम है, है ना। तो आपने जल्दी से एक के मैप क्रिएट किया इस तरह, मैं जल्दी रफ रफ में बना रहा हूँ तो इतना ध्यान मत देना। आपने के मैप बनाया, ठीक है, A M S B A B C, तो आपने देखा फंक्शन कौन से दिए हुए हैं आपको, zero zero two three five, है ना। और आपने जल्दी से यहाँ पे किस पे कर दिया, जल्दी से यहाँ पे, अब चूंकि लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप प्रैक्टिस कर चुके होते हैं, लेकिन फिर भी चलो मैं लिख देता हूँ zero one two three four five six. भाई इतनी प्रैक्टिस आपकी होनी चाहिए कि वहाँ पे ये सब लिखना ना ना पड़े आपको, है ना, ज़्यादा ना करना पड़े, बस ज़्यादा से ज़्यादा ये लिखो zero one zero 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 one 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 zero, ज़्यादा से ज़्यादा लिखना पड़े तो ऊपर वाले लो, वरना ये भी दिमाग में छपी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पर अब आपने शुरू किया, यहाँ पे करना है इसको देखना, इसको किया थ्री पे आपका, टू पे है, है ना, ज़ीरो पे है और ये आपका फाइव पे है। आपने इसको पेयर बनाया, ठीक है, आपने जल्दी से ओके इसको पेयर बनाया और इसके साथ आपने इसके साथ इसको पेयर बनाया, ये बेचारा अकेला ले गया। तो आपने फंक्शन निकाल के क्या बनाया आपने, ए बार सी बार, है ना, ए बार सी बार, यहाँ पर जो है क्योंकि ये ए ज़ीरो है, ए बी है, तो ए बार सी बार यहाँ पर हो गया आपका, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरा क्या आएगा आपका, ए बार बी, इस वाले का, this is A bar B, है ना, ये ए बार सी बार था, ए बार सी बार, उसके बाद तीसरा ये वाला बचेगा तो ये बन जाएगा ए बी बार सी, ठीक है ना, this is A B bar C. आपने ये फंक्शन निकाला और इस फंक्शन को देखने के बाद देखो कहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, A bar C bar A bar B A B bar C, ठीक है ना। आपने ये वाला, इन्होंने बोला भाई मेरे हिसाब से आंसर बी है, इन्होंने आंसर बी लगा दिया, ठीक है। तीसरे वाले जो थोड़े से आपसे मतलब वो थे, है ना, वाई जेड बचे, जेड पर्सन जेड थे वो, ठीक है। उन्होंने सोचा कि भाई कार्तिक सर ने समझाया था कि Boolean Algebra का क्वेश्चन है, Boolean Algebra के तरीके से करना। उन्होंने क्या करा, फंक्शन को लिखा F is equal to M naught plus M five plus M two plus M three, function को इस तरह लिखा। तो इन्होंने जो है A B bar C bar plus five है, one zero one A B bar C plus A bar B C bar plus A bar B C. Alright, इन्होंने क्या करा, ए बार सी बार को कॉमन लिया, है ना, तो ए बार सी बार को कॉमन लिया तो यहाँ पे क्या बचेगा इन दोनों में से, तो आपके पास बचा बी प्लस बी बार। एक प्रॉब्लम खत्म, क्योंकि ये तो वन होने वाला है, है ना, A B bar C plus A bar B C, ठीक है। अब दोस्त इन दोनों को जब कर दोगे ये तो वन हो जाएगा आपका, तो अब क्या बचेगा आपका A bar C bar plus A B bar C plus A bar B C, ठीक है। अब इसमें आपने क्या करा, आपने ए बार कॉमन ले लिया, है ना, और यहाँ पर आपका बचा C bar plus C B, C B, हम्म, इन दोनों में से, तो अब plus A B bar A A bar, माफ करना, this is A B bar C, A B bar C. तो इसकी एक आइडेंटिटी होती है, ये अगर ये दो वेरिएबल हैं, ये A plus A bar B है, तो जो इसका कॉम्प्लीमेंट है ये वाला, ये गायब हो जाएगा और ये आपके पास क्या बचेगा, C bar plus B plus A B bar C, इस तरह आपका यहाँ पर बचेगा, ठीक है। अब दोस्त इसको जब इसको आगे की तरफ सॉल्व करोगे, मुझे इसी पेज पे करना पड़ेगा, है ना, जब इसको आगे की तरफ सॉल्व करोगे तो वो कितना आएगा दोस्त आपको, जब इसे सॉल्व करेंगे तो ये निकल के आ जाएगा A bar C bar plus B A bar A bar B plus A A A B bar C, इस तरह आ जाएगा, है ना। और ये भी आपका क्या निकल के आएगा, A bar C bar A bar B plus A B bar C, तो ये भी आपका, आपका आंसर जो है इसका भी बी आ जाएगा, ठीक है। तीन लोग हैं, तीनों लोगों ने अलग अलग तरीके से सॉल्व किया है, है ना, ध्यान से देखना, तीन लोग थे, तीनों लोगों ने एकदम अलग अलग तरीके से सॉल्व किया है। इन वाले भैया का आंसर ए आया है, इनका बी आया है और इनका इनका भी बी आया है, ठीक है ना। तो ये जो ज़्यादा इंटेलिजेंट भैया थे, ये यहाँ पर ए क्यों आ गया इनका, दोनों का बी आ रहा है और ये जो है इनका सी आ रहा है, क्योंकि इन्होंने क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से नहीं पढ़ा था। इन्होंने क्या है, यहाँ पर एक वर्ड है सिंप्लीफाइड। जब भी कभी सिंप्लीफाइड टर्म आए, मैं आपको हमेशा बोलूंगा के मैप के लिए जाना। जो तरीका आपने आजमाया था सॉल्व करने के लिए यहाँ पे वाई बन के, वो मैं बोलूंगा कभी भी आप जब भी सिंप्लीफाइड टर्म आए ना करने के लिए किसी भी फंक्शन की, तो आप के मैप के लिए आंख बंद करके चले जाना। अगर आपके पास दो से तीन वेरिएबल हैं, चार वेरिएबल तक भी हैं, तो आप के मैप के लिए चले जाना, है ना। और उसके बाद जो है आपके पास अगर ये जो तरीका था, ये जो मैंने एलिमिनेशन राउंड बनाया था, ये खास तौर से उन लोगों के लिए है जो बहुत अपना आप को ज़्यादा स्मार्ट समझते हैं, लाइक मी, क्योंकि मैंने ज़्यादा पढ़ लिया था, बहुत ही ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो गया था। तो मैंने सोचा इसको अगर एक मिनट में यहाँ से गायब है, अगर मैं इसको कैनोनिकल फॉर्म में ले जाऊँगा, ज़्यादा पढ़ने का नुकसान, तो मैं इसे कैनोनिकल फॉर्म में ले जाके अगर मेरा इससे मैच कर जाएगा तो आंसर आ जाएगा। और ये आंसर आ वही चीज़ जो चाहता था सामने वाला, वही गलती की मैंने यहाँ पे। वो सामने वाला चाहता था कि मैं इस मेथड को करने के लिए जाऊं, और इसीलिए उसने सबसे पहले किया था। ये था एब्सोल्युटली ये सही आंसर है, लेकिन यहाँ पर क्या है, ये सिंप्लीफाइड फॉर्म नहीं है। जो सिंप्लीफाइड सिंप्लीफाइड फॉर्म इसी की ये है, इसी फंक्शन सेम फंक्शन है बट सिंप्लीफाइड फॉर्म है ये वाली। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो कभी भी आप जब सिंप्लीफाइड वर्ड आ जाएगा तो उसके लिए आप कोशिश करना कि आप स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर पे जाओ, है ना, क्योंकि यहाँ पे टाइम होता है, दो मार्क्स का क्वेश्चन था, एक छोटी सी गलती आपको कई हजार रैंक पीछे ले जा सकती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है ये जो छोटी सी गलती की थी कि हमने ज़्यादा स्मार्टनेस दिखाने, क्योंकि के मैप तो हमें भी आता था, लेकिन हमने क्या किया, इसको एलिमिनेशन राउंड के लिए चले गए और यहाँ पे गलती कर दी। ये जो जो तरीका है, this is the best way, है ना। हमेशा मैं बोलूँगा दिस इज द बेस्ट. जब भी कभी सिंप्लीफाइड वर्ड आ जाए तो इसे आंख बंद करके के मैप यूज़ करना, आइडेंटिटीज के लिए मानना। बंदे तीसरे की बात करते हैं, तीसरा बंदा नॉर्मल था, लेकिन वो उसने क्लास सारी अच्छे से सीरियसली अटेंड की थी, तो उसने सारी आइडेंटिटीज, देखो आंसर तो इससे आ गया, लेकिन चांसेस ज़्यादा आते हैं अगर कोई भी आइडेंटिटी आपकी मिस हो जाए या किसी पे बार लगाना भूल गए, जैसा कि मैं दो तीन बार बीच बीच में हो रहा था, तो कितना ही प्रैक्टिस हो बंदे के पास, लेकिन चांसेस ज़्यादा हैं कि वो एक छोटी सी गलती पे पूरे प्रोसीजर में गलती कर सकता है, ठीक है ना। अगर ये पूरा प्रोसेस सही करा है तो एक तो सबसे पहले टाइम कंज्यूमिंग, और ऊपर से आपका पूरा प्रोसीजर, आपकी कहीं भी अगर एक छोटी सी गलती होगी तो आंसर अगर आपको मतलब हो सकता है कि उसके ज़्यादा चांसेस है कि उन्होंने ऑप्शंस में रखा हो, क्योंकि इनके ऑप्शंस कुछ इसी तरह फ्रेम होते हैं। और यूजुअली जब भी कभी मेरा आंसर पहली बार में ए आ जाता है ना, मैं तो बस दूसरी बार तो पक्का उसे चेक करता हूँ, क्योंकि मुझे पता रहता है कि जो आपसे गलती हुई होगी ना, जो आप सोच रहे होंगे वो पहले यूजुअली गेट में पहले ऑप्शन पे ही रख देते हैं। गेट के अंदर क्वेश्चन अच्छा बनाए ना बनाए, ऑप्शंस बहुत अच्छे बनाते हैं वो लोग, मतलब जहाँ गलती करोगे वहाँ वो उसको कंसीडर जरूर करते हैं। तो एक बार मैं भी आपको यही सजेशन दूंगा। तो this is the lengthy method, although it is very right, है ना, सही है, है ना। ये वाला जो है सबसे बेस्ट तरीका है, मैं हमेशा बोलूँगा सिंप्लीफाइड टर्म आए तो हमेशा के मैप यूज़ करना। और दूसरा ये क्या है, ये वाला जो तरीका है एलिमिनेशन वाला, एलिमिनेशन वाला जब भी यूज़ करना आप तरीका किसी भी ऑप्शन के अंदर, जब बहुत ही ज़्यादा श्योर हूँ आप। अगर आपके पास टाइम है और आप स्टैंडर्ड प्रोसीजर फॉलो कर सकते हैं तो स्टैंडर्ड ही प्रोसीजर करें। ये तरीका मतलब सम ऑफ टर्म वो निकलने वाला बहुत ही कैलकुलेटेड टाइम में किया करो, है ना, कई बार ये गलत भी हो जाता है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है, answer is the B answer. तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ राइट, कभी कोई इसको सॉल्यूशन को समझ ले, है ना, this is the wrong method, है ना, Wrong as simplified word is there question. हम्म, ये बेस्ट मेथड है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है कि एक कंसेप्ट तो मैंने आपको क्लियर किया होगा, थोड़ा अच्छा से बताने की कोशिश की होगी। ठीक है, तो मिलते हैं नए लेक्चर में। Thank you.